हाई गाई दिस इस याम और और आज मैं बताने आवना हूं आपको कुछ स्पेशल बड़ फ्रम दा हिंदू जैसा कि में डेली बताता हूं लेकिन आज के जो बड़ें कुछ स्पेशल हैं बहुत इस पेसल है और आप देखिए पहला वर्ड क्या है रेमेडी रेमेडी का अब होता है कि किसी भी चीज को क्या करना क्या करना क्या क्यों करना अगर मैं बात करूं इसकी एक्स्पानेशन की तो लिख दीजिया आप प्रोवाइड रिलीफ ठीक है प्रोवाइड आ रिलीफ किसी भी चीज को क्यों और करना ठीक है समझ में आ गया बहुत ही इंपोडेंट है और यह पता नहीं आपको मैं बता दूँ कि बहुत ही बार पूछा गया है इसीजील के और शीवन शीएचेसल के एक्जाम में ठीक है तो रिमेडिक तो पता ही चल गया बहुत इंपोडेंट और इसकी हिंदी एक दियां रखें राम बार ठीक है राम बार ठीक है यह पैनेश्यय करके आता है यह क्लिर है तो इसका भी रामबाड वोता है उसी तरह से याद रख रख सकते हैं दूसरा है एक बर्ड है एक्जाशर वीट का मतले होता है कि कि किसी भी चीज को मिघपर आए Ming यानि कि मिघ वर्स वर्स तो जानती है ना bed worse version होता है ना ठीक है डिक्री होती है क्या क्या होती है एक तो मैंने बताया ईफ़ नौर मन पॉजिटीश डिडिक्री होता है WRC बार्श हो गया एका प्रेकर डिग्री डबалы brushing ठीक है यह क्या होता है सबसे आदर खराब हो जाना जैसे कि क्या होता है आपने पड़ा होगा गुड ठीक है बैटर एंड बैस्ट तो सबसे अच्छा यह हो गया बैस्ट और बैटर नॉर्मल कंपैलिटेव दूसरे से अच्छा है गुड तो आप जानते यह पॉजिटिव डिगरी है ठीक वैसे यह का वाले भी डिगरी होती है कि सारी चीज मैं आपको याद कराते चलूंगा रहा हूं यह पर बार बार पूछ के जाते अग्जयम डिग्रेड करना ला है अच्छा धिक速 क्लिए नुसरा बर्ण की होसे वर्षे जिसमें आपको बताई दिया है है अच्छा और क्या हो सकता है एक्जास घृट हो सकता है ठीक है एक्जास हुऊ कि मॐह अज़र已经 कहां नीचे कोई नहीं एक ही बड़ है यह उपन नीचे लिग गया कोई ऑग्नी तिरत इंपोर्टेंट बढ़ है आप इसे अच्छे से याद करने तो मैं नेक्सट वर देखता हूं क्या हो सकता है वही कि ओ है ऑई आई फिंग सम्झेज हिए नो ठीक हो गए नेस्ट देखते हैं अमेंड अमेंड का मतलब क्या होता मेंड का मतलब होता है किसी चीज को improve करना, शुदहारना, ठीक है, ठीक है, यह modify करना, clear हो गया, modify भी कई बर पूछा है, amend भी कई बर पूछा कि आप इनको अच्छे से याद कर लें, ठीक है, ताकि मैं आप next word देखता हूँ, uneven, uneven का मतलब होता है, जो ठीक ना हो, जो ठीक ना हो, यानि की अगर इसके synonymic की बात करूँगा, तो क्या हो सकता है, odd हो सकता है, यानि कि हमारे opposite है, या फिर हम बोल सकते है, spotty, क्योंकि वो ठीक नहीं है, अभी तो spot पढ़े हुए है, spotty भी बोल सकते हो ठीका और क्या हो सकता है ओर भी हो सकता है स्क्राची भी हो सकता है देखिये स owers सी है और कि ऐटी सी एचवाई ठीक है आई होप कि आप अच्छे से समझ पा रहे गहूं देख पा रहे होंगось समझ मैं यह बड़ जो है न onckr पूछे गए आप के अगजाम में तो तो आप अच्छे से ने प्यायात करने ज़quiera टाकि आप अच्छे से त्यारी कर पाएं एडिकुट का मतलब होता है इनव तकि होता है इनफ्य कि परियाप्त किसी भे काम के लिए कोई काम कर की आपकी परियाप्त study है मेंस है या एक्जाम के लिए तो दूसरा बढ़ किया होता है सफिशेंट भी हो सकते हैं ठीक है एफ यू एफ यू चॉरी एफ भोलाओ एस यू डॉबलाफाइस इएंटी इस इएंटी सफिशेंट ठीक है किलिर हो गए यह अला बढ़ क्योंकि बहुत ईजी था एडिकोइटली एडिकोइटली प कि फिरेजल बहुत है भाई सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं है मैं इसे रब कर देता हूं ताकि मैं अच्छे से मैं आपको बसमझा पाऊँ ठीक है क्या है नोटीशिवल बैटर यह फिर किसी भी चीज में आप बहुत ही ज्यादा जिद्दी होना लगी रहना यह एक्ष अच्छा ओबर राइड आपने एक मूवी मैं बता हुआ कि रुष्तम अक्ष्यकमा की मूवी थी ना उसमें जूर जूरी जज़ बनता है उसमें कहते हैं कि जैसे दूसरा बकील होता है लॉयर होता है वो क्या बोलता है वो यह बोलता है कि भई ऑबरूल बताता है अपना ऑबग्चान देते है तो जज बोल देते हैं ओवर रूए वबर राइड ठीक हुशी से बना हुआ है निरस्त कर देने का या कैंसल करना तो कैंसल करना है जब कैंसल हो या था कोई छी तो क्या होता है ओब राइड कहते हैं क्या कहते हैं और के आऊक्षिवला Barilisक्ण क है इ यह जो वर्ड है वो कभी कवार जैसे cat के एक्जम्मा या तो सीजियल से उपर ही रहता है cat cat 11 ठीक है उसमें आया हुआ है तो मैंने हैं पर डाल दिया ठीक है पेपर निश्पेपर पड़ोगी तो आना चाहिए न तो इसलिए मैंने हैं पर लिख दिये तो ऐसा काम जिसमें तो निर ठीक है क्या होता है निर्विवादित इसमें कोई किसी का एक्शन नहीं हो कोई खिलाफ में नहीं हो ठीक है यह एक्रेशिवल रिस्पॉंसिवल ठीक है ऐसा भी बोल सकते हो आप निर्विवादित फेट अकॉम्प्लाई हो ठीक है कोई जिसके कोई अगेंस्ट में नहीं है को नेट से इंटर रेडिशन Edu के मदला होता है किसी को लिख निटों देनात in Height chill को लग दीना आप一點 owe explanation याने की ददेशन है कि अब शुक्या हिंदि में क्या आप अस vap देना किसी को अर्थ सम्जाना अधरा अब है हिंदी ठीड़ी आर्थ समझाना के लिए आर बहुत ही अच्छे बढ़ है अगर इस लेवल के बढ़ देखोगी तो बहुत कोई भी एक्जाम आपका आप बहुत आसानी से क्रेक कर पाते हो रिलक्टेंस रिलक्टेंस का मतलब होता है अनेच्छुक जिस आ likeendeu अनेच्छ Wam टो डो ञिखाता यह ढो के एनों टी एच यह भी होता है और यलो ठी यह यह दोनु ही बढ़ वहते हैं तो कंफुज मततव होना बहुत ही दोनी बढ़ लग दे वही बढ़ी किमान गया था प्री क्याना के साथ प्रींपोजिशन आटी है और इसका मतलब है किसी काम में जैसे I am capable of doing this work मैं यह काम करने में capable हूँ जासे कि मैं भी लिख देता हूँ I am capable of doing this work ठीक है अब यह देखिए पहले तो दिहां रखिए capable के के बाद off आया है preposition fix preposition है यह और इसके बाद क्या यह doing है जेरंड आया हुआ है ठीक है तो यह निकि भी आई फॉर्म में आई एंजी फॉर्म में को भी बाब लिखिए आती यह fix preposition के बाद तो यह भी आप दिहां रखिए ठीक है तो आई देखिए ठीक है तो इसे अच्छे से परफेक्ट ली आप इसे लर्न कर लें ठीक है ताकि आप किसी भी जो भी जब भी आपका exam हो माली जी आप सीजीयल के exam मैं बता रहा हूँ जो जू बर्ड में आपको बता रहा हूँ वो अच्छे से रट्टा माल लें आपको हर जग अच्छा है आपका synonym हूँ and to हूँ ठीक है यह fill up हूँ और यह fill हूँ यह fill up करना और improvement हूँ हर जग काम आने वाले है ठीक है तो I hope मिलते है नेक्स सेशन में यह आपको सेशन अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं नेक्स सेशन में तब तक लिए bye bye and take care ठीक है और तयारी करते रही है